अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो इकोनॉमिक्स का पेपर देख रहे हैं, चार दो हज़ार इक्कीस को हुआ था। इकोनॉमिक्स का पेपर आपके सामने हम लेकर इसलिए हाजिर हुए हैं कि ताकि आपको ये पता चल जाए कि इकोनॉमिक्स का पेपर किस तरह से होता है। पूरे तीन घंटे टाइम मिलता है और पेपर पूरा अस्सी मार्क्स का आता है। कभी-कभी इसमें पेज आठ होते हैं, नौ होते हैं, दस होते हैं। सबसे पहले हमको हिदायत देखना है कि हिदायत में नंबर एक दिया हुआ है, तमाम सवालात लाजमी हैं, तमाम सवालात का हल करना ज़रूरी है। नंबर दो, ज़रूरियात के मुताबिक साफ जुदुल शक्लें बनाइए। नंबर तीन, बाएं जानिब के हिंसे पूरे नंबरात बताते हैं। नंबर चार, हर एक सवाल का जवाब नए सफ़े से शुरू करें। देखिए सवाल नंबर एक मुकम्मल बीस मार्क के लिए है। इसमें पहला अलीफ़ है, दर्ज ज़ैल मुतबादिलात में से सही मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। नंबर एक, माशियात की वो शाख है जो वसाइल से ताल्लुक़ रखती है। अब इसका जो सही जवाब है तो हमको उसका सही जवाब लिखना है। तो हमको ये एग्ज़ाम में ये पूरा क्वेश्चन लिखना पड़ेगा, उसके नीचे जवाब लिखना पड़ेगा और जवाब के नीचे मिसाल के तौर पर उसका जवाब बी है, डी है, ए है या सी है, तो उसके नीचे जवाब लिखना पड़ेगा। इसी तरह से हमारे पास दूसरा, किसी एक हाजत की तकमील के लिए दो या दो से ज़्यादा अशिया की मांग एक साथ की जाती है। अब इसका सही जवाब हमको सही जवाब चुनकर जो है तो हमको इसमें लिखना है। तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, हम जिन्स अशिया इस बाज़ार की खसूसियात है। फिर उसी के साथ साथ में चौथा, माहिर माशियात के नज़रिए में अवामी माहौलियात ऐसे मज़ामीन में शामिल है जो इल्म माशियात और इल्म सियासत के किनारों बॉर्डर लाइन पर वाक़ है। तो इस तरह से इसमें जो ऑप्शन दिए हुए हैं तो वो ऑप्शन में से हमको ए बी सी डी जो भी जवाब है तो हमको ये लिखना है। गैर मुल्की तिजारत का किरदार, अब इसका जवाब जो है तो कौन सा है, ए है, बी है, सी है। इस तरह से ये अलग अलग जवाब भी दिए गए हैं। या दूसरा ए बी सी डी चारों भी सही है, या तीसरा है ए बी डी है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसके ऐसे हमको सही जवाब लिखना है। फिर यहाँ पर जो है तो बे शुरू होता है, बे जो है तो ये भी पाँच नंबर के लिए है। सवाल नंबर एक पूरा बीस नंबर के लिए, बे जो है तो अलिफ पाँच नंबर के लिए, बे पाँच नंबर के लिए। इसमें बे जो है तो बाहमी ताल्लुक़ को मुकम्मल करना है। नंबर एक, जुज़वी माशियात, दरख्त और कुल्ली माशियात, और उसके आगे उसका जवाब लिखना है। नंबर दो, वाहिद सार्फ, इनफरादी मांग, कई सार्फिन, और उसका जवाब आगे लिखना है। फिर नंबर तीन, पहले एक बॉक्स दे दिया गया है, फिर उसके नीचे नीचे की जानिब ढलान बनाने वाले वकू, ख़त रसद ऊपर की जानिब ढलान बनाने वाला वकूस। इसी तरह से नंबर चार, कीमत इशारिया इफ़रात ज़र, और फिर इसका जवाब हमको बॉक्स में लिखना है, आगे क्या आएगा। फिर दूसरा ज़राती पैदावार। इसी तरह से नंबर पाँच, ये फिर बॉक्स दिया गया है इसका जवाब के लिए। फिर आगे मरकज़ी bank, state bank of India, कारोबारी या तिजारती बैंक, टोटल पाँच नंबर के लिए है। जीम का सवाल है कि दर्ज ज़ैल बयानात के लिए माशी इस्तिलाहात लिखिए। नंबर एक, कई किसी अशिया के इस्तेमाल के वक्त में तब्दीली से अफादियत में इजाफ़ा होता है। नंबर दो, ऐसी अशिया की मांग जिसका मुख्तलिफ़ इस्तेमाल हो। नंबर तीन, वो बाज़ार जहाँ चंद या कुछ फ़रोशंदे होते हैं। नंबर चार, ऐसा मालियाती गोशवारा जिसमें हुकूमत की आइंदा माली साल की मुतवक्के आमदनी और मजूज़ा ख़र्च का तज़किरा करती है। नंबर पाँच, ऐसे डिपॉज़िट जो जमा करने वाले की ख्वाहिश के मुताबिक निकाले जा सकते हैं। दाल जो है तो दाल भी पाँच नंबर के लिए पूछा जाता है। दाल का सवाल है, मंदरजा ज़ैल बयानात मुकम्मल करके दोबारा लिखना है। यहाँ पर पहला सवाल दिया गया कि जब हाशियाई अफादियत एम यू मनफी होती है तो कुल अफादियत टी यू। अब उसमें आगे खाली जगह में जवाब लिखना है, तो वो बढ़ती है या घटती है या मुस्तकिल रहती है या सिफ़र होती है, तो इसका सही जवाब हमको चुनकर लिखना है। नंबर दो, जब जब ज़्यादा कीमत पर कम इकाइयों की मांग की जाती है उसको ज़ाहिर करती है। कौन सी ज़ाहिर करती है? या मांग में इजाफ़ा होता है, या मांग में कमी होती है, या मांग का फैलना, या मांग का सुकड़। तीसरा दिया हुआ है, हर इकाई की फ़रोख्त से हासिल होने वाली आमदनी। अब इसका सही जवाब कौन सा है? अलिफ है, जीम है, बे है, दाल है। तो इसका सही जवाब हमको खाली जगह में लिखना है। नंबर चार, भारत के ज़र बाज ज़र बाज़ार के मुनज़्ज़म शोबे में शाम ये शामिल है। अब कौन क्या शामिल है? अलिफ शामिल है, बे है, जीम है, दाल है, है ना। ये देही बैंकर्स है, या साहूकार है, तिजारती बैंक है, या गैर मुनज़्ज़म कर्ज़ देने वाली मालियाती तंजीम है। आखिरी खाली जगह हमारे पास दी गई है, जब एक मुल्क दूसरे मुल्क से अशिया और ख़िदमात ख़रीदता है, अलीफ बरआमद तिजारती, या बे है दरआमदी तिजारती, या जीम है मुकर्रर बर आमद तिजारत, या दाल है अंदरूनी तिजारत। इसका सही जो भी जवाब है तो हमको इसमें खाली जगह में लिखना है। से सवाल नंबर दो शुरू होता है। सवाल नंबर दो का अलीफ, अलीफ ये मुकम्मल जो है तो बारह मार्क के लिए पूछा जाता है, लेकिन सवाल नंबर दो का अलीफ जो है तो छः मार्क के लिए पूछा गया है और इसमें से कोई तीन सवालात हल करना है। नंबर एक सवाल दिया गया है, माधव ने एक ख़ानदान के माहाना ख़र्च की मालूमात जमा की। नंबर दो, पूजा ने मज़मून लिखने की अपनी ख्वाहिश को कलम और बयास के इस्तेमाल से मुकम्मल किया। नंबर तीन, भारत में साबुन तैयार करने वाली बहुत सी फ्रेम्स है। नंबर चार, रमेश ने हिस्से की कीमतों शेयर के अशिया इशारिया नंबर तैयार किए। नंबर पाँच, शक्कर की कीमत में पचास फ़ीसद कमी से उसकी मांग में पचास फ़ीसद इजाफ़ा हुआ। सवाल नंबर दो का बे, ये भी कुल जो है तो छः नंबर के लिए पूछा जाता है। इसमें कुल तीन सवालात हल करना है। नंबर एक, शक्ली अफादियत और मालूमाती अफादियत। नंबर दो, मुकम्मल मुसाबिकत और इजारादाराना मुसाबिकत। नंबर तीन, जुज़वी तवाज़न और आम तवाज़न। नंबर चार, रास्त टैक्स और बिल रास्त टैक्स। नंबर पाँच, मुकम्मल लचकदार मांग और मुकम्मल गैर लचकदार मांग। सवाल नंबर तीन, सवाल नंबर तीन मुकम्मल जो है तो बारह नंबर के लिए पूछा जाता है। इसमें से कोई तीन सवालात हल करना है। नंबर एक है, मुकम्मल मुसाबिकत की कोई चार खुसूसियात बयान कीजिए। नंबर दो, दिए गए डेटा की मदद से मिकदारी इशारिया नंबर मालूम कीजिए। नंबर तीन, हुकूमत के गैर टैक्स आमदनी नॉन टैक्स रेवेन्यू के चार ज़राए बयान कीजिए। नंबर चार, तिजारती बैंकों कमर्शियल बैंक के अमानत डिपॉज़िट कबूल करने के काम वाज़ेह कीजिए। नंबर पाँच, कौमी आमदनी की कोई चार खसूसियात वाज़ेह कीजिए। उसके बाद में आखिरी हमारे पास में है सवाल नंबर छः। सवाल नंबर छः, मंदरजा ज़ैल सवालात के तफसीली जवाबात लिखिए। इसमें से आपको कोई दो हल करना होंगे। ये कुल टोटल सोलह मार्क के लिए पूछे जाते हैं। पहला इसमें सवाल है, इसमें तीन क्वेश्चन दिए गए, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन। इसमें मांग के कानून लॉ ऑफ डिमांड की वजाहत मफरूज़ात के साथ कीजिए। दूसरा है, मांग की कीमत लचक के तसव्वुर को समझाइए और उसकी किस्में बयान कीजिए। नंबर तीन, कौमी आमदनी की पैमाइश के आमदनी और ख़र्च के तरीके बयान कीजिए। तो इस इकोनॉमिक्स के पेपर में हमने आपको सवाल नंबर चार और सवाल नंबर पाँच नहीं बताए हैं। तो इसमें क्वेश्चन नंबर एक से लेकर क्वेश्चन नंबर छः तक पूरे मुकम्मल जवाबात पूछे जाते।